नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे उन फार्मा शेयर्स के बारे में जिसमें आपको अगर मार्केट में और ज़्यादा गिरावट आता है तो और ज़्यादा डीप में आपको बाइंग करना चाहिए। ये फार्मा सेक्टर के जो स्टॉक्स है हमारे अनुसार काफ़ी बेहतरीन है, आपको इन स्टॉक्स में आपको बाइंग करनी चाहिए। जो पहला स्टॉक हमारा वो है कैपलिन पॉइंट लेबोरेटरीज। दोस्तों एक स्मॉल कैप स्टॉक है। अब हम स्मॉल कैप स्टॉक में आपको बाइंग करने क्यों बोल रहे हैं, जब आपको गिरावट में बाय करेंगे तो उस वहाँ पर जो आपका बाइंग लेवल होगा उससे स्टॉक का प्राइस नीचे जाने वाला जो प्राइस का लेवल होगा बहुत ही कम चांस होगा और लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। स्मॉल कैप में क्यों करें, क्योंकि अगर आप एक बरगद का पैर चाहते हैं, मतलब एक बड़ा रिटर्न चाहते हैं जो बरगद की पैर की तरह आपको बहुत बड़ा रिटर्न दे, तो आपको बरगद का पैर जो है छोटा पौधा लगाएंगे, वहां से जब बरगद का पैर बड़ा होगा तो आपको रिटर्न मिलेगा। मतलब यहाँ एग्जाम्पल की बात करें, एक छोटा जो स्मॉल कैप कंपनी होगा वही जब बरगद के पैर की तरफ बहुत बड़ा लार्ज कैप कंपनी बनेगा तो आपको एक बेहतरीन रिटर्न मिलेगा, एक बड़ा वेल्थ क्रिएट करके देगा। तो इसलिए आपको स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना है अगर एक बहुत बड़ा रिटर्न चाहिए तो। दोस्तों इन्वेस्टमेंट में अगर एक बेहतरीन रिटर्न चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक छोटे से स्मॉल कैप में आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो ये छोटा सा स्मॉल कैप स्टॉक कौन सा होगा जिसमें आपको इन्वेस्ट करनी चाहिए, तो ये देख लीजिए। सबसे पहला हम Caplin Point laboratory five stocks आपको हम बताएंगे जिसमें से जो है लगभग सारे के सारे स्टॉक आपको स्मॉल कैप मिड कैप मिलेंगे। इसमें से अगर एक दो स्टॉक भी अच्छा चल जाता है आपको टेन टाइम्स फिफ्टीन टाइम्स का रिटर्न देता है, आपको अच्छा वेल्थ क्रिएट करके देगा। तो ये स्टॉक आप भी देखिए डेली चार्ट लगा हुआ है, जो हमारा मूविंग एवरेज है ब्लू लाइन देख सकते हैं ये टू हंड्रेड डे का है, और ये जो हमारा ग्रीन लाइन है ये हंड्रेड डे का है, और ये जो येलो लाइन और रेड लाइन में से है ये हमारा फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज है। तो ये सारे मूविंग एवरेज में से अभी बीच में है, टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के ऊपर है, हंड्रेड डे और फिफ्टी डे के मूविंग एवरेज के नीचे है। अगर ये टू हंड्रेड डे को ब्रेक करता है तो यहाँ से आपको बस अलर्ट हो जाना है। अलर्ट होना है कि मतलब कभी भी आपका जो रिवर्सल होगा स्टॉक का, मतलब जहां से रिवर्स होता है वहां पर आपको बाइंग करना है। ये कब होगा, जब मार्केट में और ज़्यादा करेक्शन आता है, जिस तरह से आज आपने देखा। अगर मार्केट में वन थाउजेंड पॉइंट का और ज़्यादा करेक्शन आता है तो निश्चित है ये टू हंड्रेड डे के ई एम ए को ब्रेक करेगा, तो वहाँ पर आपको एकदम अलर्ट हो जाना है। जैसे जितना डीप में आपको मिले उस डीप प्राइस पर आपको बाय करना है, क्योंकि अभी फार्मा सेक्टर काफ़ी ज़्यादा मतलब आगे आपको ग्रोथ दे सकता है, क्योंकि अभी जो देख रहे हैं कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन मिले हैं, तो ऐसे में और ज़्यादा मतलब फार्मा सेक्टर के जो कंपनियां हैं उनका डिमांड बढ़ने वाला है, जो दवाई है, जो मेडिसिन है, तो आपको बाय ऑन डिप्स करना है। तो सिंपल स्ट्रेटेजी है, आपको मूविंग एवरेज लगाना है टू हंड्रेड, हंड्रेड डे और फिफ्टी डे का ई एम ए। जैसे इसके ब्रेक करके नीचे आता है और ब्रेक करके आपको थोड़ा आने देना है, जहां से रिवर्सल होता है वहां पे जस्ट एस I P करना है, एक ही बार में बाइंग नहीं करना, एस I P करना है। अगर हंड्रेड स्टॉक आपको लेना है तो आप ट्वेंटी स्टॉक्स के ग्रुप में फाइव बार बाइंग करेंगे। तो एवरी डिप पे आपको बाइंग करना है। तो चलिए यहाँ से पहला स्टॉक हो गया कैप्लिन। दूसरा जो स्टॉक है हमारा I O L C P. दोस्तों ये स्टॉक भी काफ़ी बेहतरीन है, ये फार्मा सेक्टर में भी है और केमिकल सेक्टर में भी है। तो समझ सकते हैं दोनों सेक्टर में है तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न आपको देगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में। ये सारे स्टॉक काफ़ी ज़्यादा रनिंग कर चुके हैं। तो और देख सकते हैं कि उसके बाद एक ही दिन के गिरावट में कितना ज़्यादा करेक्शन, एक ही दिन के गिरावट में आपको फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ का करेक्शन देखने मिलता है। तो अगर अच्छा खासा निफ्टी में करेक्शन आता है, थाउजेंड पॉइंट का और आ जाता है टू थाउजेंड पॉइंट का, तो आपको काफ़ी नीचे के प्राइस पे सारे स्टॉक आपको मिल जाएंगे। तो इसमें भी वही करना है, हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज, फिफ्टी डे का moving average, two hundred day का मूविंग एवरेज। ये येलो लाइन जो देख सकते हैं, ये जो येलो लाइन है वो फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज है और ये जो ग्रीन लाइन है हमारा हंड्रेड डे का, और सबसे नीचे जो हमारा ब्लू लाइन है ये टू हंड्रेड डे का। तो जैसे टू हंड्रेड डे को ब्रेक करेगा, कभी भी करेक्शन आता है तो आपको अलर्ट हो जाना है और हर डिप पे आपको बाइंग करना है। और पांच स्टॉक बता रहे हैं, इसमें से आप कोई दो तीन चुन सकते हैं। तो दो तीन में आपको एस I P करना है, बराबर बराबर अमाउंट सब में लगाना है, ताकि जो भी स्टॉक आपको ट्वेंटी टाइम्स फिफ्टीन टाइम्स का रिटर्न देता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में, तो आपके सारे के सारे जो स्टॉक रिटर्न नहीं देगा उसका आपका कवर कर देगा, वो अच्छा खासा मतलब आपको वेल्थ क्रिएट करके देगा। इस लिस्ट में हमारे तीसरे नंबर पर जो स्टॉक है वो है लुरुज लैब। लुरुज लैब भी काफ़ी बेहतरीन कंपनी है और इसमें भी देख सकते हैं आज जो गिरावट है, ये स्टॉक काफ़ी ऊपर निकल चुका था थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीज़, और वहां से जो गिरावट आया तो ये लोअर जो प्राइस बनाया थ्री हंड्रेड टेन रुपीज़। तो समझ सकते हैं एक एक दिन में फिफ्टी रुपीज़ का करेक्शन, अगर निफ्टी में फाइव हंड्रेड पॉइंट का गिरावट आता है तो इसमें ज़बरदस्त गिरावट आपको देखने मिलेगा। तो अगर और thousand point two thousand point का गिरावट आ जाए तो काफ़ी नीचे के प्राइस पे स्टॉक मिल सकता है। देखते हैं ये फिफ्टी डे, हंड्रेड डे और टू हंड्रेड डे के ई एम ए के काफ़ी ऊपर चल रहा है स्टॉक। तो कितना बुलिश है ये स्टॉक आप समझ सकते हैं। आपको सिंपल हमने स्ट्रेटेजी बनाई, यहाँ पर जब काफ़ी ऊपर चल रहा हो ट्रेंड को जैसे ब्रेक करे तो आपको प्रॉफिट बुक करना है, और जैसे टू हंड्रेड डे के नीचे आता है तो वहाँ पर जैसे रिवर्सल होता है, रिवर्सल मतलब नीचे आ रहा है स्टॉक गिरते हुए और जैसे ऊपर जाने का कोशिश करने लगा तब बाइंग करना है, क्योंकि नीचे आ रहा है तो कितना वो नीचे जाएगा हम नहीं जान रहे हैं। कोई भी बॉटम को कैच नहीं कर सकता, बॉटम आपको पता नहीं कि बॉटम कब बनाएगा। तो बॉटम बना करके जैसे ऊपर तेजी आएगा तो वहाँ पर हम लोग बाय करेंगे एस I P mode में, क्योंकि हो सकता है कि वो थोड़ा सा तेजी दिखाने के बाद फिर से गिरावट हो, तो इसलिए आपको जब भी बाय करना है एस I P mode में बाइंग करना है। अगला स्टॉक है हमारा granules इंडिया। ये भी काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है। ये भी ये स्टॉक देखिए फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज के नीचे है, हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के नीचे है, लेकिन टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के ऊपर है। और इसमें इस स्टॉक में भी आज काफ़ी गिरावट है, थ्री हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ से ये स्टॉक गिर करके आ चुका था थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ तक। तो दोस्तों ये भी देखते हैं फिफ्टी रुपीज़ का गिरावट, और यहाँ से लगातार ये कई दिनों से करेक्शन इसमें इसमें हो रहा है। और जैसे इसमें भी आपको टू हंड्रेड डे के ई एम आई के नीचे आ जाता है तो आप इसमें भी आ, मतलब एस I P mode में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हुआ करता था, वहाँ से फोर हंड्रेड के ऊपर तक का रैली दिखाया। तो ये भी स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दिया जिन्होंने भी शुरुआत में इन्वेस्ट किया था। जब ये स्टॉक टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था तभी मैंने यहाँ पर बताया था, देखते हैं जून जून जुलाई में मैंने यहाँ पर बताया था टू हंड्रेड समथिंग रुपीज़ का जब था। तो उसके बाद पांचवा जो स्टॉक है जिसमें आपको गिरावट में बाय करना है, इन्वेस्ट करना है, मतलब फार्मा सेक्टर के स्टॉक में अभी आपको कई सालों तक रैली देखने मिल सकता है, क्योंकि ये स्टॉक जो थे फार्मा सेक्टर की काफ़ी सालों से टू थाउजेंड फिफ्टीन से ही काफ़ी अंडर परफॉर्म थे, परफॉर्म नहीं कर रहे थे, मतलब इन्वेस्टर को रिटर्न अच्छा नहीं दे पा रहे थे। लेकिन अब वक्त आ चुका है फार्मा सेक्टर के स्टॉक में काफ़ी तेजी देखने मिल रहा है। तो ये भी स्टॉक देखते हैं aarti drugs fifty day के मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है, हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है, टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज से ऊपर चल रहा है। तो जैसे टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज को ब्रेक करता है, नीचे आता है, तो आप इसमें भी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। और इसमें भी जो इन्वेस्टमेंट का आपका लॉजिक होगा, मतलब जो स्ट्रेटेजी होगा एस I P mode में, जैसे जैसे गिरावट आता है एस I P mode में बाय करना है। सारे के आप आर एस I भी देख सकते हैं, आर एस I धीरे धीरे नीचे आ रहा है, जैसे थर्टी के नीचे आ जाता है तो मतलब ये ओवरसोल्ड स्टॉक हो जाएगा। तो जैसे ओवरसोल्ड होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें इन्वेस्टर लोग बाइंग करते हैं। इन्वेस्टर पोजीशन कब बनाता है, जब स्टॉक ओवरसोल्ड हो चुका हो, काफ़ी सस्ता हो चुका हो, इंट्रिंसिक वैल्यू पे आ गया हो या इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे हो, चीप वैल्यूएशन पे हम स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं। और जैसे हायर वैल्यूएशन हो जाता है, जब लगे कि स्टॉक का पी जो है काफ़ी हाई हो चुका है, ओवर वैल्यूड हो चुका है, तो उस समय प्रॉफिट बुक करते हैं। तो ये होता है इन्वेस्टर का लॉजिक। तो आप देख लीजिए, आप इन्वेस्टर हैं या ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, तो जो भी स्ट्रेटेजी मैंने बताया इसको आपको अपनाना है। और हर डीप पे, जैसे टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज को ब्रेक करता है तो हर डीप पे आपको इन्वेस्ट करना है और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। तो अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।